हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज आपके साथ में टॉपिक में शेयर कर रहा हूँ प्लास्टिक की ऐसी बॉटल्स हमारे घर में आती हैं बहुत सारी, जैसे मस्टर्ड ऑयल की है, घर पे आपके कोल्ड ड्रिंक की, पानी की बॉटल्स भी आती हैं तो इनको जनरली हम फेंक देते हैं या फिर एक सिंपल सा इसका पैटर्न है नीचे से कट लगा के और इस तरीके के छोटे प्लांटर्स हम तैयार कर लेते हैं, इसके अंदर में प्लांट्स को हम लगा देते हैं। तो देखने में ये भी बहुत सुंदर लगते हैं अगर कलर वगैरह कर दें, मैं इतना कर नहीं पाता हूँ। लेकिन अगर आपको मैं इसके पाँच ऐसे प्लांटर्स बनाने के तरीके बताऊँ जो कि hanging में बहुत ही सुंदर लगेंगे, तो आप इसका इसके अलावा भी पांच अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं और इसे तैयार करने का जो पैटर्न रहेगा सभी के लिए सेम रहेगा, एक ही तरीके से आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही यूनिक आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, जिससे इससे आप बहुत अच्छे प्लांटर्स बना के अपने garden को और भी ज़्यादा सुंदर बना सकते हैं। तो चलिए indoor आउटडोर में कैसे इसका यूज़ कर सकते हैं प्लांट्स को लगाने के लिए टॉपिक में बात करते हैं। मैं हूं अनूप, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं Bagiya ki ABC। सो फ्रेंड्स, ऐसा सिंपल पैटर्न तो हमने यूज़ किया ही हुआ है, कई बार इसका आपने भी बनाया होगा, लेकिन आज जो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ बहुत अलग है। तो इसके लिए क्या करना है, प्लास्टिक की बॉटल ले लेनी है और इसे आपको सेंटर में से इस तरीके से मेजर करके कट लगा लेना है। तो आपको क्या करना है, ऐसा जो है सेंटर पे से नाप लेना है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एरिया रहेगा, और उसके बाद में बीच में से इसे कट लगा लेना है। आपको किसी मार्कर से इस पर निशान लगा लेना है पहले, और फिर इसके बाद में कट लगाना है, तो बिल्कुल ये लेवल में रहेगा, एक जैसा रहेगा। इसके बाद में अब हम इसके प्लांटर तैयार करेंगे। तो ये हो गया हमारा मटेरियल तैयार। अब इसके प्लांटर पांच अलग-अलग तरीके से कैसे बन सकते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जब इसे आप इतना तैयार कर लेते हो तो यहाँ पे आपको इसे छेद कर देना है। अगर आप इसे यहाँ छेद नहीं करेंगे तो जितना भी कुछ इसके अंदर में पानी जमा होगा बाहर नहीं निकलेगा, तो इसके लिए आपको परेशानी होगी, प्लांट ख़राब होगा। तो आपको छेद करने का ध्यान रखना है। अब इसके बाद में हम इसके ऊपर में ऐसे इसे रख सकते हैं और ऐसे रख करके कोई भी प्लांट हम यहाँ पे सीधे लगा सकते हैं, या कोई रेडी प्लांट हो जो छोटे पॉट के अंदर में हो और इसके अंदर में जा सकता हो तो इसके अंदर में डाल दीजिए। तो ऐसा एक आपका प्लांटर रेडी हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे ये मेरा मनी प्लांट यहाँ पे लगा हुआ है, इसके अंदर में रखा हुआ है, और यहाँ पे मैंने इसके अंदर में एक जो है छोटा वाला इसके अंदर में डाल दिया है। तो ये जो है इसके अंदर में रखा हुआ है, पानी मैंने यहाँ पे डाला, नीचे स्टोर हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने छेद नहीं किया था तो पानी इसमें स्टोर हो रहा है। तो इसे टेबल पे ऊपर रखने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। इसको बैलेंस अगर बराबर रखना है और भी सुंदर दिखाना है तो इसके अंदर में आप पत्थर के टुकड़े छोटे बड़े डाल सकते हैं, तो नीचे इसका वेट थोड़ा सा बढ़ जाएगा और स्पेस इसमें बहुत अच्छी है। आप देखें नीचे स्पेस है, तो जितना भी आप भरना चाहें भर दीजिए, कलर करना चाहें तो कलर कर लीजिए, नहीं तो ऐसे भी रख सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। प्लांट भी इसमें सुंदर लगेगा। ये मैंने कल ही तैयार किया है। दूसरा इसमें आपको क्या करना है, सब कुछ सेम रहेगा, बस नीचे जो है यहाँ पे आखिरी में छेद कर देना है। तो आप इसे आउटडोर में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप indoor में यूज़ करना चाहते हैं तो इस तरीके से यूज़ करिए, और आउटडोर में करना चाहते हैं तो इस तरीके से नीचे आपको चार पाँच छेद कर देने हैं। तो इसमें जितना भी पानी जमा होगा ऊपर वाले में वो सारा नीचे निकल जाएगा, तो यहाँ से बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से ये भी सुंदर लगेगा, इसमें भी पत्थर वगैरह डाल के और आप कलर करके और भी सुंदर इसे बना सकते हैं।
आप इसके ऊपर में भी प्लांट यहाँ पे रख सकते हैं और इसके अंदर में लगा भी सकते हैं। तो दो ऑप्शन ये हो गए। तीसरा इसमें क्या करना है, आप इसको इस तरीके से अलग अलग यहाँ पे मार्किंग कर लीजिए, यहाँ पे निशान लगा लीजिए ऐसे तीन या चार जो भी, और इनको रस्सियों के सहारे आप छेद करके इस तरीके से एक बहुत अच्छा hanging तैयार कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे तैयार किया है और इसमें जो है प्लांट लगाया नहीं है, मैंने रखा हुआ है। तो आप चाहें तो इसमें भी प्लांट लगा सकते हैं या अलग से रख सकते हैं। तो ये देखिए ऐसे मैंने तैयार करके लगाया है, ये चार का सेट है। अब बात करते हैं चौथे मेथड की फ्रेंड्स। तो इसमें क्या करना है, आप कोई ऐसा राउंड शेप का अगर आप कोई ऐसा लेते हैं तस्तरी जैसा, उसके ऊपर में छेद कर लीजिए चार पाँच या छः सात जितने भी बनाने हैं, पाँच या दस कर लीजिए, और सभी में डोरी लगा करके इन्हें जो है सेम इसी तरीके से छेद करके ऐसा बना लीजिए और फिर इसको जो है उसके अंदर में फंसा दीजिए। तो आपका जो है ऐसा तस्तरी जैसा जो रहेगा उसके अंदर में एक झूमर के जैसा तैयार हो जाएगा और पाँच या दस का सेट बन जाएगा। तो उसमें आप छोटे बड़े कोई भी प्लांट लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। तो ये हो गया एक चौथा पैटर्न। और इसी का पांचवा पैटर्न मैं आपको बता देता हूँ, वो है इसके अंदर में hanging में ऐसे ही डोरियाँ लगा के और फिर आप कहीं टांगने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने ये मिट्टी के गमले टांग रखे हैं, तो ऐसा आप टांगने के लिए भी बना सकते हैं। आप इसे चाहें तो इस तरीके से रस्सियों से भी करके सुंदर सा बना सकते हैं और चाहें तो उसमें छेद करके भी डायरेक्टली टांग लीजिए। तो दोनों ही ऑप्शन आपके पास में हो गया, आप इस तरीके से भी कर सकते हैं और छेद करके भी टांग सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस इन्फॉर्मेशन में मैंने आपको ये जो नीचे का पार्ट और ऊपर का पार्ट दोनों होते हैं, इनको मैंने यूज़ करने का तरीका बताया है। तो बहुत ही अलग-अलग तरीके से आप इसे तैयार कर सकते हैं। थोड़ा सा आप अपना भी इसमें जो है अगर दिमाग लगाएंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा जो मैंने बताया है उससे भी अच्छा कुछ हो सकता है। अभी फ्रेंड्स मैं आपको एक प्लांट का रिजल्ट दिखा देता हूँ जिसे मैंने रिसेंटली रिपोर्ट किया था और उसको मैंने कटिंग से तैयार किया था, और वो है फिलोडेंड्रोन प्लांट जो कि रेड एमरल्ड है। ये देखिए, ये जब प्लांट मैंने लगाया था, आप अगर इसका देखा होगा आपने वीडियो, तो ये नीचे यहाँ पे टच था और ये थोड़ा सा इनएक्टिव जैसा दिख रहा था, और अभी ये रिकवर कर गया है, सेट हो गया है और इसमें न्यू लीफ भी एक्स्ट्रा एक आ गई है और ये वाली लीफ भी इसमें अब स्टेबल सी दिख रही है। तो ये प्लांट अब पूरे तरीके से लग गया है और मैंने आपको बताया था कि इसे कैसे लगाना है। अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं कि कैसे जो है कटिंग से मैंने प्रोपोगेट किया है वाटर के अंदर में, तो पूरा इन्फॉर्मेशन लेने के लिए एंड स्क्रीन पे मैं इसका लिंक आपको दे दूँगा, वहाँ से आप इसे देख सकते हैं और सेम इस तरीके से इसे कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। मैंने इसे बारिश के समय पे ग्रो किया है, जनरली ये गर्मियों के समय में सही तरीके से चलता है। तो ये इन्फॉर्मेशन आज की और टॉपिक कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो लाइक एंड शेयर करिए। टिल then के लिए friends bye bye, thank you, happy gardening.